नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। इस बीच Supreme Court सुप्रीम होने की कोशिश में है और संसद के ऊपर भी अपनी सुपीरियरिटी का दबाव बना रहा है। Supreme Court के जजों को लगता है कि वो कोई भी फैसला दे सकते हैं, लेकिन अपने इंटरनल मामलों में सरकार के किसी हस्तक्षेप के खिलाफ ही रहेंगे, जैसा कि कोलेजियम व्यवस्था को लेकर लग रहा है। लेकिन इस बीच सरकार भी थोड़ा दूसरे रुख पर जा रही है। pm modi ने जिस तरीके से कानून मंत्री किरण रिजिजू को छूट दे रखी है कि अब आप फैसला लीजिए, कमेटी बनाइए, बहस कीजिए, चर्चा कीजिए और इन जजों को बताइए कि सरकार क्या कर सकती है। इसी बीच इन जजों की कुंडलियां निकाली जा रही है और अब ये बताया जाएगा कि किस तरीके से कोलेजियम व्यवस्था के तहत Supreme Court पर खानदानी पारिवारिक जजों का कब्जा हो चुका है। इसी कोलेजियम व्यवस्था के तहत जो जज चुने जाते हैं वो सारे के सारे लगभग उसी खानदान के होते हैं जिसमें जज हो चुके हैं, बड़े वकील हो चुके हैं। तो इस जो कुंडली निकालने की प्रक्रिया शुरू हुई है उसमें से अगर देखा जाए तो सही मायने में अभी Supreme Court के जजों में कई जज ऐसे हैं जिनके परिवार में वकील या फिर जज बड़े-बड़े रह चुके हैं और उनमें से कुछ जजों का आज जिक्र करेंगे क्योंकि सारे जजों की कुंडली हमारे पास भी नहीं है, इंटरनेट पर भी सबके कुंडलियों का हिसाब किताब नहीं है, उनके घर वालों के बार, बारे में, परिवार वालों के बारे में जानकारी उपलब्ध नहीं है। जहां तक जानकारी उपलब्ध होने की बात है, इसी के कारण किरण रिजिजू ने पिछले बार जो cji चंद्रचूड़ को लेटर लिखा था उसमें यह भी कहा गया था कि जिन जजों की नियुक्ति Supreme Court या हाई कोर्ट में की जाती है उनको कम से कम यह होना चाहिए कि उनका पूरा एक फॉर्म के अंदर असेट से लेकर पारिवारिक बैकग्राउंड तक की जानकारी होनी चाहिए, ताकि सरकार के पास जब इनकी अनुशंसा की जाए तो सरकार को भी पता हो कि इनका बैकग्राउंड क्या है, किन मामलों में पहले वकालत कर चुके हैं, किन मामलों को डील कर चुके हैं, और इससे सरकार को भी सहूलियत होगी कि कैसे लोगों को जज बनाया जा रहा है जिसकी जानकारी हो। तो सबसे पहले cji की ही बात करते हैं, जो अभी मुख्य न्यायाधीश हैं सीजेआई चंद्रचूड़। उनके पिता जस्टिस चंद्रचूड़ भी Supreme Court के जज रह चुके थे और उन्होंने लंबे समय तक Supreme Court के चीफ जस्टिस की भूमिका भी निभाई है। उनके बारे में ज्यादा जानकारी देने की जरूरत नहीं है क्योंकि चंद्रचूड़ साहब उसी खानदान के दूसरी पीढ़ी में हैं। इनके बाद एक और जज हैं, उनका नाम है संजय किशन कौल। संजय किशन कौल के भाई नीरज किशन कौल, जो अभी Supreme Court में बड़े वकील हैं और एकनाथ शिंदे के मुकदमे की पैरवी भी वही कर रहे हैं। यही नहीं, उनके पिता और लगभग तीन चार पीढ़ियों तक उनका परिवार कश्मीर में एक बड़े महत्वपूर्ण सियासी परिवार के तौर पर माना जाता रहा। और जब ये दोनों भाई वकालत करने लगे तो उसके बाद जब इनके भाई नीरज किशन कौल को दिल्ली के हाई कोर्ट में जज नियुक्त करने के लिए सिफारिश की गई तो उन्होंने दो दो बार रिजेक्ट कर दिया और एक बार तो एडिशनल जज बनने के कुछ समय बाद ही रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि वो Supreme Court के बड़े वकील हैं, बड़ी फीस लेते हैं, जबकि दूसरे भाई संजय किशन कौल Supreme Court के जज बने हुए हैं। इसी पीढ़ी में और इसी सूची में तीसरा नाम है के एम जोसेफ का। के एम जोसेफ अभी कई फैसलों में शामिल हुए हैं, जिसमें से एक बड़ा फैसला चुनाव आयोग के लिए लिया गया है। चुनाव आयुक्त और मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कैसे होगी, इसके लिए panel बनाने का जो फैसला लिया गया उसमें के एम जोसेफ भी शामिल थे। लेकिन के एम जोसेफ के पिता के के मैथ्यू भी Supreme Court के जज रह चुके हैं और ये भी खानदानी जज ही माने जाते हैं, जिनको कोलेजियम व्यवस्था के तहत चुना गया था। इसी कड़ी में एक है दीपांकर दत्त। दीपांकर दत्त के पिता सलील कुमार दत्त भी जज रह चुके हैं। वो कलकत्ता हाईकोर्ट के जज थे और उनके बाद दीपांकर दत्त को भी जज बनाया गया। यानी कि इनके पूरे परिवार में कई ऐसे लोग हैं जो या तो बड़े वकील हैं या तो जज हैं। इनका ब्रदर इन लॉ अमिताभ राय भी जज ही हैं और इस तरीके से पूरा का पूरा परिवार इनका जो है वो बड़े वकीलों और जजों के इर्द गिर्द ही घूमता है, जो कॉलेजियम व्यवस्था के कारण ही Supreme Court के जज नियुक्त किए गए हैं। उनके बाद एक नाम आता है जेबी पारदीवाला का। जेबी पारदीवाला के पिता बीसी पारदीवाला बड़े वकील थे, गुजरात विधानसभा के सदस्य भी रह चुके हैं और कई बड़े पोस्ट उन्होंने होल्ड किया है और उसी के कारण जेबी पारदीवाला को भी Supreme Court ने इसी कोलेजियम व्यवस्था के तहत जज बनाया था। पहले वो हाई कोर्ट के जज रहे और उसके बाद Supreme Court गए। उसके बाद एक नाम है अजय रस्तोगी का। अजय रस्तोगी अभी Supreme Court में जज हैं, लेकिन उनके पिता हरिश्चंद्र रस्तोगी कौन थे? वो भी कोई सामान्य व्यक्ति नहीं थे, बल्कि हरिश्चंद्र रस्तोगी हाई कोर्ट के बड़े वकील रह चुके हैं और 2004 में उसी राजस्थान हाई कोर्ट में अजय रस्तोगी की नियुक्ति की गई जज के तौर पर, जिस राजस्थान हाई कोर्ट के बड़े वकील के तौर पर हरिश्चंद्र रस्तोगी का नाम लिया जाता था। इसी कड़ी में एक नाम दिनेश माहेश्वरी का भी है, जिनके पिता राजस्थान हाई कोर्ट के ही बड़े वकील रहे और उनको भी पहले राजस्थान हाई कोर्ट में, उसके बाद कई दूसरे हाई कोर्ट से घूमते हुए Supreme Court में बुलाया गया है। और एक और नाम है संजीव खन्ना का। संजीव खन्ना अभी Supreme Court के जज हैं, लेकिन वो दिल्ली हाई कोर्ट से उन्होंने अपना सफर की शुरुआत की थी और उनके पिता देवराज खन्ना दिल्ली हाई कोर्ट के जज रह चुके थे। इन लोगों ने दिल्ली में ही Supreme Court और हाई कोर्ट में वकालत की शुरुआत की। पहले इनके पिता दिल्ली हाई कोर्ट के जज बने और उसके बाद इनके बेटे को जब लगने लगा कि ये प्रैक्टिस बहुत अच्छी नहीं चल रही है तो उनको भी जज बनाया गया, पहले दिल्ली हाई कोर्ट का, उसके बाद अलग-अलग हाई कोर्ट से घूमते हुए ये Supreme Court तक पहुंचे। इसी कड़ी में अभी एक नाम और शामिल है बीवी नागरत्ना का। बीवी नागरत्ना अभी Supreme Court की जज हैं, लेकिन इनके पिता ई एस वेंकटैया पहले ही Supreme Court के जज रह चुके हैं और उन्नीस सौ नवासी में वो chief justice of India भी रह चुके हैं। तो ये सारे नाम ये Supreme Court के जजों के हैं जो खानदानी जज हैं। और अभी कुछ समय पहले जो पांच जजों की अनुशंसा कोलेजियम ने Supreme Court के लिए की थी, उसमें सरकार और Supreme Court के इस कोलेजियम के बीच काफी टकराव रहा, लेकिन अंत में सरकार को कोलेजियम यानी Supreme Court का फैसला मानना पड़ा और उनकी अनुशंसा पर मुहर लग गई। ये पांच जज अब Supreme Court में पहुंच गए हैं, जिसमें एक हैं पंकज मित्तल, दूसरे हैं संजय करोल, तीसरे हैं पीवी संजय कुमार, चौथे हैं अहसानुद्दीन अमानतुल्लाह और पांचवें हैं मनोज मिश्रा। इन पांच जजों को अब Supreme Court भेजा जा चुका है, लेकिन इसमें से अब देखना होगा कि इनका बैकग्राउंड क्या रहा है। इसमें से एक है justice Pankaj Mithal. Pankaj Mithal CJ of Rajasthan high court रहे हैं और Supreme Court के जज के लिए इनकी अनुशंसा की गई। इनके पिता Justice Narendra Nath Mittal Allahabad high court के जज रहे थे और इनके दादाजी हृदयनाथ मित्तल वो भी बड़े वकील मेरठ हाई कोर्ट के रहे और ये तीन पीढ़ियों से वकील और जज बनते रहे हैं। जिनके परिवार में जिनको वकालत की प्रैक्टिस बहुत अच्छी चली वो वकील ही रह गए और जज बनने की अनुशंसा को ठुकरा दिया। और जब इनकी बारी आई तो जस्टिस पंकज मित्तल, जिनकी वकालत की प्रैक्टिस बहुत अच्छी नहीं चल रही थी, ये जज बन गए और आज कई हाई कोर्ट से घूमते हुए Supreme Court के जज बने हुए हैं। इसी में एक नाम है पीवी संजय कुमार का। PV Sanjay Kumar Manipur high court के सीजे थे और इसके बाद इनकी अनुशंसा Supreme Court के लिए की गई। लेकिन पीवी संजय कुमार के पिता पी रामचंद्र रेड्डी महाधिवक्ता रह चुके थे आंध्र प्रदेश के, और आंध्र प्रदेश के महाधिवक्ता रहने का मतलब यह है कि वो सरकारी वकील थे। और ऐसी स्थिति में जब उनके बेटे पीवी संजय कुमार ने वकालत की प्रैक्टिस की तो उसके बाद उनके जज बनने का रास्ता भी तैयार हो गया। इन नामों को अगर देखें तो यह पता चलता है कि कई ऐसे वकील और जज हैं जिनको अगर लगने लगता है कि वो वकील हैं तो जज बन सकते हैं, तो वो जज के लिए तैयारी शुरू कर देते हैं। और जिनके खानदान में बड़े-बड़े वकील और जज रहे हैं और जिनकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी नहीं चल रही है, वो जज की तरफ रुख कर लेते हैं, क्योंकि बड़े प्रैक्टिशनर जो वकील होते हैं वो जज बनने के लिए तैयार नहीं होते हैं। ऐसे कई नाम अभी हैं जिनके बारे में जानते होंगे और उनकी फीस 20 से 25 लाख रुपया पर हियरिंग है। कपिल सिब्बल भी हैं उसमें शामिल और अभिषेक मनु सिंघवी भी उसमें शामिल हैं, केटीएस तुलसी भी हैं और ऐसे ही हरीश साल्वे जैसे वकील भी हैं जो हाई प्रोफाइल मुकदमे भी लड़ते हैं। और इन वकीलों को जब चाहा जाए तब ये जज बन सकते हैं। Supreme Court का भी कोलेजियम व्यवस्था इनको जज बनने के लिए अनुशंसा करने से मुकरेगी नहीं, लेकिन फिर भी ये जज नहीं बनते हैं क्योंकि इनको लगता है कि इनकी एक हियरिंग की जो कमाई है 20 से 25 लाख रुपया, उसमें तो किसी भी जज के साल भर का पेमेंट हो सकता है। उनको सुविधाएं जो मिलती है उससे बड़ी लग्जरी सुविधाएं ये खुद भोगते हैं और सरकार के भी करीबी होते हैं, पावर के साथ होते हैं और फिर बड़े-बड़े पॉलिटिकल पार्टियों के करीबी होते हैं। जब चाहते हैं ये कहीं ना कहीं से Rajya Sabha सांसद भी बन जाते हैं, तो फिर जज बनने की क्या जरूरत है। अगर इन सारे जजों के पारिवारिक पृष्ठभूमि को देखें तो ये जरूरी लगता है कि जिस तरीके से कोलेजियम व्यवस्था के अंदर जुडिशियरी पर परिवारों का कब्जा हुआ है, उसके खिलाफ अभियान चलना चाहिए। और सरकार अब यही करने वाली है कि एनजेएसी का जो रिजेक्ट किया गया था Supreme Court के द्वारा, उसके पीछे कहीं यही बड़ी वजह तो नहीं है कि जब तक कोलेजियम व्यवस्था है तब तक इन लोगों का अपना अधिकार के साथ-साथ यह भी सुरक्षित है कि इनके बच्चे कैसे जज बन सकते हैं, या फिर वो जज जो पूर्व जस्टिस हैं और जो बार-बार Supreme Court और सरकार के बीच के टकराव का इस्तेमाल इस बात के लिए करते हैं कि Supreme Court पर सरकार अपना वर्चस्व चाहती है, उनको भी लगता है कि उनके बेटे जो अभी वकील हैं बाद में जज बनने की संभावना तभी होगी जबकि कोलेजियम व्यवस्था होगी। लेकिन सरकार अब इस पर पूरी तरीके से अपना रुख साफ कर चुकी है कि अब कुछ समय के अंदर ही कोलेजियम व्यवस्था को panel वाला बनाया जाएगा, यानी कि अगर कोलेजियम के तहत ही वकीलों को जज बनाने के लिए अनुशंसा की जाती है या फिर जज को Supreme Court तक पहुंचाया जाता है या हाई कोर्ट में किसी को डायरेक्ट जज नियुक्त किया जाता है, तो उसके लिए panel व्यवस्था होनी चाहिए और वैसा ही panel बनना चाहिए जिसमें Supreme Court के जज भी हों, पूर्व जस्टिस भी हो सकते हैं और उसके साथ सरकार का प्रतिनिधि भी हो सकता है, अपोजिशन पार्टी का लीडर भी हो सकता है। जिसमें यह सहमति बन जाए वही panel बनाया जाना चाहिए और नियुक्ति जजों की इस panel के तहत ही होनी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से ये अपने ईगो में न्यायपालिका को सुप्रीम बनाने के चक्कर में संसद के फैसलों को दरकिनार करते जा रहे हैं, उसमें Supreme Court पर भी सरकार की नजर है और इस पर एक बड़ा फैसला आने वाला है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।